Hey guys, welcome back to the session. आपका फिर से स्वागत है हमारे defence student community YouTube channel पे। गाइस, इस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं POLITY PRACTICE की, जो कि हमारा उड़ान AFCAT PRACTICE BATCH है उसकी ये सेकंड क्लासेस है। बेसिकली ये POLITY की फर्स्ट क्लास होने वाली है। ऐसे ही जैसे कि हमने ज्योग्राफी के क्लास में आपको बताया था कि हम पूरा सिलेबस PYQ के थ्रू रिवीजन करने वाले हैं, तो इसलिए में भी हम POLITY के पूरे सिलेबस को जो है वो PYQs के थ्रू, यानी कि मल्टीपल क्वेश्चन के PYQs होंगे, उनके थ्रू हम पूरा जो सिलेबस है उसको रिवीजन करेंगे। तो आज बेसिकली अभी इस वीडियो में हम POLITY के लिए बात करने वाले हैं। तो प्लीज़ अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के पास शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन जो POLITY का है वो ये है कि who was the president of the constituent assembly. आप सभी को पता है कि 1947 के पहले, हाँ, यानी कि 1946 में हमने क्या किया था, बेसिकली हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसको बनाया था, फॉर्म किया था। तो उसमें क्या हुआ था कि हमने प्रेसिडेंट भी बनाए थे और फिर से हमने वाइस प्रेसिडेंट भी बनाए थे। तो इस इस क्वेश्चंस में हमसे बेसिकली प्रेसिडेंट के बारे में पूछा गया कि who was the president of constituent assembly, यानी कि जो हमारी संविधान सभा बनी थी उसके प्रेसिडेंट कौन थे। क्या वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, क्या वो राजेंद्र प्रसाद जी थे, क्या वो अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यंगर थे, या वे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, अगर मैं बात करूं प्रेसिडेंट की तो सबसे पहले जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी वो डेट कौन सा था, नाइन्थ दिसंबर 1946 था। और सबसे पहले हमने टेम्पररी प्रेसिडेंट को चुना था, उनका नाम क्या था, डॉक्टर सच्चिदानंदन सिन्हा। ठीक है, और फिर हमारी जो दूसरी बैठक हुई थी वो हुई थी इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को, और उसमें हमने प्रेसिडेंट जो है वो परमानेंट चुना था किसको, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। तो इसमें उसी प्रेसिडेंट की बात करी गई है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो प्रेसिडेंट है वो कौन थे, तो वो हो जाएंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर मैं बात करूं हमारे सेकेंड क्वेश्चन की, तो हमारा सेकेंड क्वेश्चन बेसिकली क्या पूछ रहा है, which of the following are taken as a criticism of the constituent assembly. अब इसका कहना यह है कि इनमें से कौन सा जो वाक्य है या फिर कौन सी ऐसी लाइन है जिसको हम अपने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अब एक तरीके से बोल सकते हो क्रिटिसिज्म के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो हमें पता है कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था उसकी कई लोगों ने निंदा भी की और कई लोगों ने तारीफ भी करी। तो निंदा किस किस पॉइंट पर की गई थी यही पूछना चाह रहा है। तो पहला पॉइंट इसने दे रखा है कि it was not a representative body. सबसे पहले लोगों ने ये कहा कि क्या ये एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी थी, तो हम बोलेंगे नहीं थी। तो ये तो बिल्कुल बेकार हुआ ना, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बन रहा है और उसमें जो लोग हैं वो रिप्रेजेंटेटिव बॉडी ही नहीं है। तो ये बिल्कुल सही जवाब है, यानी कि ऐसा जो है वो क्रिटिसिज्म का पॉइंट बन जाता है। ऐसे ही अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करें जो बोल रहा है कि it was dominated by Congress, तो बिल्कुल सही बात है। अगर मैं बात करूं टू में से तो लगभग 208 सीटें किसने जीती थी, कांग्रेस ने जीती थी। यानी कि कांग्रेस जो थी उसका काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंस हमें देखने को मिला इस कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में। तो ये भी जो है वो क्रिटिसिज्म के पॉइंट के लिए कंसीडर किया जा सकता है। अगर मैं तीसरे पॉइंट की बात करूं तो it was very time consuming, तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर मैं अपने कॉन्स्टिट्यूशंस की बात करूं तो लगभग हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन, यानी कि लगभग थ्री ईयर के अराउंड हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो क्या हुआ, बन करके तैयार हुआ। तो ये काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग रहा। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि सारे ही पॉइंट यानी कि all of this all of this जो पॉइंट है वो बिल्कुल राइट इसके आंसर हो जाएंगे, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के क्या हो सकते हैं, क्रिटिसिज्म करने के लिए जो पॉइंट है वो बन जाते हैं। अगर मैं बात करूं हमारे क्वेश्चन नंबर थर्ड की, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहा गया है, which of following committees is not chair by the doctor Rajendra Prasad in a constituent assembly. अब क्या है कि इसने पूछा है कि कौन सी ऐसी कमेटी जो है वो राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा जो है वो चेयर नहीं की जा रही थी, उसको राजेंद्र प्रसाद जी जो है वो नहीं देख रहे थे इन चारों में से। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑर्डर एंड बिजनेस कमेटी। ये जो हमारी कमेटी है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा चेयर नहीं की जा रही थी, ये उनके द्वारा नहीं देखा जा रहा था। अगर मैं बात करूं तो committee on rule of procedure ये उनके द्वारा देखा जा रहा था, स्टीयरिंग कमेटी भी वो देख रहे थे और फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी जो है वो भी वो देख रहे थे। ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी ये किसके अंडर में थे, ये आप हमें कमेंट करके बताएंगे। अगर आप नहीं भी बताते हैं तो भी मैं कमेंट इसको पिन कर दूंगा, आप उसे देख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या होता है, क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे पूछा गया है from which country was concept of judicial review borrowed from. अब क्या है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमने अगर अपने कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ा है, POLITY हमने पढ़ी है, तो हमने देखा होगा कि हमने कई सारी जो चीज़ें हैं वो अलग अलग कंट्री से ले रखी हैं। तो ऐसे ही जो हमने जुडिशियल रिव्यू है, ये क्वेश्चन यही पूछा जा रहा है कि जो जुडिशियल रिव्यू है वो हमने कहाँ से लिया हुआ है। तो क्या वो साउथ अफ्रीका से लिया हुआ है, क्या वो इंग्लैंड से लिया हुआ है, क्या वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा the United State of America, यानी कि हमने यूएसए से जो है वो जुडिशियल रिव्यू जो है वो लिया हुआ है। अगर मैं बात करूं साउथ अफ्रीका की, तो हमने कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट करने हैं वो साउथ अफ्रीका से लिया है, ऑस्ट्रेलिया से हमने कंकुरेंट लिस्ट ली है। ऐसे ही आप हमें बताएंगे कि हमने इंग्लैंड से क्या लिया है, आप इसे कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव क्या पूछ रहा है, the number of amendment made of the preamble of the Indian constitution is are. अब ये पूछ रहा है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उस कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है उसे हमने अब तक कितनी बार अमेंड किया है। तो ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड है। अगर मैं एसएससी की बात करूं या फिर अपने डिफेंस की बात करूं तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल एक बार। और ये कब किया गया था, तो 1946, जैसे हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशंस बोलते हैं उसी समय फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के समय जो है हमने अपने प्रियम्बल में भी छेड़छाड़ करी थी और पहली बार यानी कि मात्र एक बार ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस के प्रियम्बल में जो है वो अमेंडमेंट हुआ है। दो तीन जीरो ये तो कभी आंसर हो ही नहीं सकते, ठीक है।
अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर सिक्स की, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या पूछ रहा है, which of following statement is not correct about the preamble of the constitution. यानी कि जो हमारा प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है इसके बारे में, इसके संदर्भ में जो कौन सा आंसर ऑप्शन है जो करेक्ट नहीं है, ये हमसे पूछा गया है। तो सबसे पहला जो हमारा ऑप्शन होता है उसे आप जरा देखिएगा। सबसे पहला जो हमारा ऑप्शन है वो ये है कि the provision of the preamble is not enforceable in any court. अब क्या है, क्या ये आंसर सही है? तो हम बोलेंगे बिल्कुल ये जो आंसर है वो गलत है, क्योंकि पहले हमारा जो प्रियम्बल था वो इन्फोर्सेबल नहीं था कोर्ट में, लेकिन अभी एक जजमेंट के बाद जो है वो इसे भी क्या किया गया है, इन्फोर्सेबल बना दिया गया है, यानी कि ये आंसर भी जो है वो अब बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ दूसरे ऑप्शन की, तो दूसरा ऑप्शन क्या है, the preamble of the Indian constitution declare India to be a sovereign, socialist, secular, democratic and republican polity. ये भी क्वेश्चन बिल्कुल सही है, यानी कि ये जो हमारा ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है, क्योंकि हमारा जो प्रियम्बल है वो भारत को गणराज्य, अ, बोल सकते हो, as a sovereign, socialist, secular, democratic और रिपब्लिकन POLITY, अ, वाली देश जो है वो मानती है। यानी कि जो हमारा बी ऑप्शन है वो तो बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल करेक्ट है। इसने पूछा कि जो नॉट करेक्ट है, यानी कि नॉट करेक्ट तो हमारा ए था, तो ठीक है बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, तो बी आंसर नहीं हो सकता। सी की मैं बात करूँ तो in the Berubari Union case the Supreme Court org that preamble is a part of the constitutions and can be amended by the parliament. क्या ये सही है? हम बोलेंगे नहीं सही है, क्योंकि ये बेरूबारी यूनियन केस नहीं था ना, जो इसमें बोला गया था वो बेरूबारी यूनियन केस नहीं था। तो अब वो कौन सा केस था आप कमेंट करके हमें बताइएगा अगर पॉसिबल हुआ तो, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखिए कि अब बेरूबारी यूनियन केस नहीं है, यानी कि हमारा आंसर नंबर ए भी सही है, आंसर नंबर सी भी सही है, जो कि क्या है, गलत स्टेटमेंट है। तो इस क्वेश्चन में थोड़ी गलती हो गई है, ए और सी इसके दोनों ही आंसर बन रहे हैं, डी जो है वो इसका आंसर नहीं बनेगा। The objective resolution which become the basis of the preamble was passed the Constituent Assembly on the 22nd January 1947। तो बात सही है, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था जिसको जवा-, जवाहरलाल नेहरू ने जो है वो रखा था, उठाया था, उसको 22 जनवरी 1947 के बाद जब एडॉप्ट कर लिया गया तो बाद में उसे ही हमने क्या कहा, प्रियम्बल का, अ, रूप दे दिया, उसी का मॉडिफाइड वर्जन जो है वो प्रियम्बल कहा जाता है। अगर मैं बात करूँ, अ, क्वेश्चन नंबर 7 की, तो क्वेश्चन नंबर 7 बेसिकली क्या है, इसने हमसे पूछा है कि आर्टिकल 5 टू 11 of the Indian constitutions deal with which of this aspect. मतलब कि जो हमारा आर्टिकल नंबर 5 से 11 है, जो कि POLITY का एक आर्टिकल है, जब भी हम अपने इंडियन POLITY को पढ़ते हैं तो उसमें जो 5 टू 11 आर्टिकल है वो किस चीज़ों से संबंधित है, तो हम बोलेंगे सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि, अ, यही आर्टिकल जो है 5 से 11 वो हमारे सिटीजनशिप ऑफ इंडिया के बारे में बताते हैं कि हम किस तरीके से अपने सिटीजनशिप को एक्वायर कर सकते हैं, किस तरीके से हम टर्मिनेट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें आर्टिकल नंबर 5 टू 11 के बीच में देखने को मिल जाती है। अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर 8 की, तो क्वेश्चन नंबर 8 में हमसे क्या पूछा गया है उसको भी जरा देख लेते हैं। इसने हमसे पूछा है which article describe that the person voluntary acquiring citizenship of a foreign state shall not remain a citizen of India. यानी कि कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो आपको ये बताता है कि, अ, कि आप क्या कर सकते हो कि अगर आपने किसी कंट्री की जो है वो नागरिकता ले ली तो आपसे डायरेक्टली क्या हो जाएगी कि भारत की नागरिकता छिन जाएगी। ये आर्टिकल कौन सा है इसके बारे में हमसे क्वेश्चन पूछा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आर्टिकल नंबर 9। ठीक है, तो एक बार आप आर्टिकल नंबर 5, 7, 8 के बारे में पढ़ लीजिएगा। आर्टिकल नंबर 9 जो है वो बेसिकली ये बताता है कि आप अगर किसी अदर देश की सिटीजनशिप अक्वायर करते हो तो भारत की जो सिटीजनशिप है वो आपसे छीन ली जाएगी, वो अब आपकी सिटीजनशिप नहीं रहेगी। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 9 के जो हमसे क्या पूछा गया है, which of following word is not mention in the preamble. अब अगर मैं बात करूं कि जो हमारा प्रियम्बल है उसमें काफ़ी सारे वर्ड लिखे गए हैं और काफ़ी सारे ऐसे भी वर्ड हैं जिन्हें हमने क्या किया हुआ है, ऐड भी किया हुआ है। तो अब क्वेश्चन ये हमसे पूछा गया कि इसमें से कौन सा ऐसा वर्ड जो है वो प्रियम्बल में नहीं लिखा गया है, तो हम बोलेंगे कि वो है फेडरलिज्म। इसको याद करने की एक ट्रिक है S Q D R. S Q D R का मतलब क्या हुआ, सोवेरियन सोशलिस्ट सेकुलर, ये तीनों एस से शुरू होते हैं और डी आर का मतलब होता है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, यानी कि यही हमारे पांच टर्म जो है वो यूज किए गए हैं किसमें, हमारे प्रियम्बल में, और जो ये फेडरेश-, फेडरलिज्म है वो ऐड नहीं किया गया है, ये हमारा गलत आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 10, तो हमसे क्या पूछ रहा है, which of following word was, was या were added in the preamble of the constitutions by the forty second constitutional amendment act. तो अगर मैं बात करूं forty second constitutional amendment act की, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी आप एग्जाम देने जाइएगा तो एक बार इस चीज़ को जो है वो अच्छे से पढ़ के जाइएगा। तो इस, इस क्वेश्चन के लिए अगर मैं बात करूँ तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा सोशलिस्ट एंड सेकुलर, यानी कि ये जो हमारे टर्म थे ये पहले हमारे प्रियम्बल में नहीं लिखे गए थे, लेकिन forty second constitutional amendment act जिसको हमने पहली बार क्या किया था, अपने प्रियम्बल में अमेंडमेंट किया था, उसके टाइम पर हमने इस शब्द को जो है वो अपने कॉन्स्टिट्यूशंस में जोड़ा था, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, 1 एंड 3 ओनली हो जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 11, तो क्वेश्चन नंबर 11 क्या हमसे पूछा गया है, which of following article given under fundamental right can be suspended under the national emergencies by the president under any circumstances. अब क्या है इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि इनमें से कौन सा आर्टिकल ऐसा है जो कि फंडामेंटल राइट के अंदर आता है जिसको हम नहीं कर सकते, क्या नहीं कर सकते, सस्पेंड नहीं कर सकते नेशनल इमरजेंसी के द्वारा, चाहे अगर वो प्रेसिडेंट कोई भी सर्कमस्टांसेस में अपने इमरजेंसी को लगाते हैं। तो वो आर्टिकल कौन सा है, आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21। अब ये आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21 किस चीज़ से रिलेटेड है आप इन्हें डिटेल में पढ़ लीजिएगा। और मैं बोलता हूं कि फंडामेंटल राइट तो आपको रटे होने चाहिए, आप उन्हें पढ़ के जाइएगा क्योंकि क्वेश्चन वहां से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो बोथ हो जाएगा, बोथ ऑफ दिस, यानी कि आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21, ये दो ऐसे फंडामेंटल राइट हैं जो आपसे कभी भी नहीं छीने जा सकते, चाहे कैसे भी इमरजेंसी जो है वो क्यों ना लगा दी जाए। अगर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ क्या हमारा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या पूछा गया है, right to pollution free environment is guaranteed under which article of the constitution. यानी कि हम प्रदूषण रहित रहें, हमारा जो इन्वायरमेंट है वो प्रदूषण से मुक्त रहे, इस चीज़ की गारंटी जो है वो कौन सा आर्टिकल देता है कॉन्स्टिट्यूशन का। तो इस आर्टिकल के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये जो हमारा आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 21, ये बेसिकली इसकी गारंटी लेता है। ये हमें क्या करता है, इंश्योर करता है कि हम जो है वो पॉल्यूशन फ्री रहने का हमारे पास अधिकार है। तो ये बिल्कुल आप ध्यान में रखिएगा कि आर्टिकल नंबर 21 जो है वो right to pollution free environment के बारे में हमें बताता है। अगर मैं बात करूं आर्टिकल नंबर 14 प्रोविजन आर राइट टू, अब हमें पता है यार आर्टिकल नंबर 14 हो गया, आर्टिकल नंबर 15 हो गया, आर्टिकल नंबर 17 हो गया, ये सब आर्टिकल नंबर 19 हो गया, ये तो आपको बिल्कुल याद ही होंगे जहां तक मुझे उम्मीद है। तो आर्टिकल नंबर 14 जो पूछा गया है वो पूछ रहा है कि संविधान के किस प्रोविजन से वो रिलेटेड है, तो हम बोलेंगे इक्वलिटी, यानी कि राइट टू इक्वलिटी, यानी कि जो हमारी समानता का अधिकार है, हिंदू मुसलमान बोल सकते हो पुरुष महिला सभी क्या है बराबर हैं। तो उनके लिए अगर मैं बात करूं तो हमारा आर्टिकल नंबर 40 जो है वो इस चीज़ की गारंटी लेता है। राइट टू इक्वलिटी से हमारा आर्टिकल नंबर 40 जो है वो बिल्कुल संबंधित है। ठीक है, अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 14 की, तो क्वेश्चन नंबर 14 में क्या कहा गया है, which of following right does not come under article 19 of the constitution. अगर मैं बात करूं तो हमारा जो आर्टिकल नंबर 19 है जिसमें हमारे पास टोटल कितने राइट है, तो टोटल 6 राइट है, उनमें कौन सा ऐसा राइट है जो इन ऑप्शंस में है वो नहीं दिया गया है। तो अगर मैं बात करूँ right to freedom of speech बिल्कुल है, right to move freely throughout India ये भी बिल्कुल है, राइट फ्रॉम द एसोसिएशन, आप एसोसिएशन बना सकते हैं, इस ये भी चीज़ आपके आर्टिकल नंबर 19 में बिल्कुल लिखी गई है। लेकिन राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो आपके आर्टिकल नंबर 19 में नहीं लिखी गई है, ये जो चीज़ है वो गलत है, यानी कि ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। ठीक है, आई होप कि ये चीज़ें आपको क्लियर रही होंगी। आप आर्टिकल नंबर 19 को भी पढ़ के एग्जाम में जाइएगा क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। अगर मैं क्वेश्चन नंबर 15 की बात करूं, the rights of cultural, linguistic and religious minorities are protected by which of the following article of the constitution, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा ऐसा आर्टिकल है जिसमें हम माइनॉरिटी के बारे में बात करते हैं, माइनॉरिटी के रिलीजियस, लिंग्विस्टिक या फिर जो उनके कल्चर है उनको सेव करने की बात करते हैं, तो संविधान का वो कौन सा आर्टिकल है। तो ये बेसिकली संविधान का जो है वो आर्टिकल नंबर 29 है। आर्टिकल नंबर 29 में हम लिंग्विस्टिक और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के प्रोटेक्टेड की बात करते हैं, उनके कल्चर को प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं, तो इसका ये राइट आंसर हो सका। आर्टिकल नंबर 21 आपको पता है, आर्टिकल नंबर 19 पता है, आर्टिकल नंबर 24 भी आपको पता होगा, आई होप। नहीं पता है तो कमेंट करिएगा, मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16 क्या हमारा, क्वेश्चन नंबर 16 को जरा देखते हैं।
When was the right of property removed from the list of fundamental right, यानी कि जो हमारी, अ, बोल सकते हो कि जो राइट टू प्रॉपर्टी है, जिसको राइट टू प्रॉपर्टी यानी कि संपत्ति का अधिकार बोला जाता था, जो हमारी फंडामेंटल राइट हुआ करती थी पहले, उसे किस वर्ष जो है वो फंडामेंटल राइट से हटा करके इसे कहाँ रखा गया है अभी, इसे अंडर आर्टिकल 300 ए में रखा गया है, जो अभी क्या है, जो अभी एक लीगल राइट है। तो पहले ये फंडामेंटल राइट हुआ करती थी, लेकिन इसको किस ईयर में जो है वो रिमूव किया गया, ये क्वेश्चन हमसे पूछा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, 1978। 1978 में जो है वो इसे रिमूव किया गया था, इसे जो है वो हटाया गया था। तो आई होप कि अभी ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 17 की, तो क्वेश्चन नंबर 17 क्या हमसे पूछ रहा है, which of following is not a fundamental right included in the Indian constitution, यानी कि कौन सा ऐसा राइट जो है जो फंडामेंटल राइट नहीं है जो हमारे भारत के संविधान में नहीं दिया गया है। यानी कि हमारे भारत के संविधान में टोटल हमारे पास कई सारे फंडामेंटल राइट हैं, लेकिन इनमें से कौन सा ऐसा राइट है जो फंडामेंटल राइट नहीं है। तो हम बोलेंगे क्या राइट टू रिलीजियस बिल्कुल है, हमारा फंडामेंटल राइट है, हम किसी भी धर्म को माने, ये हमारी फंडामेंटल राइट है। राइट टू वर्क क्या है, जरा सोच के देखो। अगर मैं ये बोलूं कि राइट टू वर्क है यानी कि मुझे काम करने का अधिकार है, तो मैं सरकार से क्या बोलूंगा कि सरकार मुझे नौकरी दो, मुझे काम करने का अधिकार है, तो कोई बेरोजगार रहे ही ना। यानी कि राइट टू वर्क जो है वो हमारी फंडामेंटल राइट नहीं है, यानी कि ये जवाब जो है वो बिल्कुल गलत हो सका, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बारे में नहीं बताएगा। Right to freedom from freedom of expression, यानी कि आप अपने विचारों को अभिव्यक्त कर सकते हैं, इसकी आपको बिल्कुल आज़ादी है और ये आपकी फंडामेंटल राइट भी है। राइट टू इक्वलिटी, यानी कि आप सभी के समान हैं, आप हिंदू मुसलमान का भेदभाव नहीं कर सकते, आप ऊंच नीच का भेदभाव नहीं कर सकते, आपके लिए सभी लोग समान हैं और ये आपका क्या है, बिल्कुल फंडामेंटल राइट है, आप सभी के साथ समान व्यवहार करने के, ठीक है। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 18 के, तो क्वेश्चन नंबर 18 बेसिकली क्या पूछा है, the idea of suspending fundamental right during the emergency in the constitution of India has been borrowed from which country, यानी कि जो हमारी फंडामेंटल राइट को जो हम सस्पेंड करते हैं जब किसी इमरजेंसी को लगाया जाता है, तो ये जो चीज़ है वो किस देश से ली गई है, किस देश के संविधान से हमने इस चीज़ को लिया है। तो हम बोलेंगे ये संविधान जो था वो जर्मनी का था और जर्मनी के संविधान से हमने इस चीज़ को जो है वो लिया है। जर्मनी से आपको तानाशाह हिटलर याद आते होंगे, तो उससे आप बिल्कुल इसे रिलेट करके याद कर लीजिएगा कि तानाशाह हिटलर जो है वो जब भी मर्जी करता था, बोल सकते हो कि नेशनल इमरजेंसी लगा देते थे। तो वहां से हमने इस सस्पेंशन को लिया है कि हम अपने जो हमारे क्या हो, जो फंडामेंटल राइट है उनको भी सस्पेंड कर सकते हैं ड्यूरिंग द नेशनल इमरजेंसी, ठीक है। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 19 की, तो क्वेश्चन नंबर 19 हमसे क्या पूछा गया है, right to privacy as a fundamental right is implied in, मतलब कि हम बोलते हैं ना कि हमारे प्राइवेसी का अधिकार है, यानी कि आपका दोस्त अगर आपका व्हाट्सअप चेक करता है तो आप उसे बोलेगा कि भाई हमें देखो राइट टू प्राइवेसी का अधिकार है, आप मेरा व्हाट्सअप नहीं चेक कर सकते, मैं सुप्रीम कोर्ट चला जाऊंगा, ठीक है। तो ये जो अधिकार है वो बेसिकली आपको किस आर्टिकल के अंदर मिलता है, तो हम बोलेंगे कि ये अधिकार जो है हमें right to life and personal liberty, यानी कि हमें अपने जीवन का अधिकार है और हम लिबर्टी यानी कि बोल सकते हो कि एक आज़ादीपूर्ण जो जीवन है वो जी सके, उसके अंडर ये आपको अधिकार दिया जाता है कि आपके पास राइट टू प्राइवेसी है, यानी कि आप अपनी चीज़ों को गुप्त रख सकते हो, इस चीज़ का अधिकार आपको भारत में दिया गया है। तो ये इसके बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर आपका दोस्त कभी भी आपका व्हाट्सअप ज़बरदस्ती चेक करता है तो आप उसे बोलेगा कि भाई देखो मेरे पास राइट टू प्राइवेसी है, इसके लिए मैं आपके लेकर के कहाँ चला जाऊँगा, सुप्रीम कोर्ट चला जाऊँगा, ठीक है। नंबर ट्वेंटी की अगर मैं बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमसे क्या पूछ रहा है, which of the following statement is not correct. याद रखेंगे कि ये हमसे पूछा कि कौन सी ऐसी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है with reference to the fundamental right. जब भी हम फंडामेंटल राइट की बात करते हैं तो कौन सी चीज जो है वो करेक्ट नहीं है, इस चीज को आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहला लिखा है कि they are necessary for the dignity full and the respectful life, यानी कि आप एक समाज में इज्जत भरा जीवन जो है वो जी पाए, क्या इसके लिए फंडामेंटल राइट जरूरी नहीं है? हम बोलेंगे बिल्कुल है, यानी कि ये जो हमारा आंसर है वो बिल्कुल सही है, ये तो नॉट करेक्ट हो ही नहीं सकता, ठीक है। अगर आपके फंडामेंटल राइट नहीं होंगे तो आप इज्जत भरा जीवन जियोगे कैसे, ठीक है। ऐसे ही जो हमारा बी ऑप्शन है उसने क्या पूछा है या फिर उसने क्या कहा है कि the place obligation upon state to act in the certain kind of ये जो है वो आपके फंडामेंटल राइट के लिए जरूरी नहीं है, हम बोलेंगे ये भी बिल्कुल सही बात है। अगर मैं बात करूं तो they are absolute in nature, ये बिल्कुल गलत बात है यार, क्योंकि हमारी फंडामेंटल राइट जो है वो एब्सोल्यूट कभी भी नहीं है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि नेशनल इमरजेंसी के समय हमारी फंडामेंटल राइट क्या हो जाती हैं, हटा दी जाती हैं, वो हमारी फंडामेंटल राइट रहती ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन ही रह जाती हैं, इसके अलावा और सारी जितनी भी हमारी फंडामेंटल राइट है वो तो खत्म हो जाएंगी ना, यानी कि ये हमारा एब्सोल्यूट नहीं है, यानी कि हमारा राइट आंसर जो होगा वो सी ऑप्शन में छुपा हुआ है जो कि नॉट करेक्ट है, किसके संदर्भ में, फंडामेंटल राइट के संदर्भ में। डी ऑप्शन को भी देख लेते हैं, इसने बोला है कि दे आर जस्टिसिएबल, बिल्कुल ये जस्टिसिएबल है, इनको लेकर के आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, हाई कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। तो आप अपने आ, मतलब कि जब भी आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है आप आर्टिकल नंबर ट्वेंटी, थर्टी टू के थ्रू कहां पर जा सकते हो, आप जा सकते हो सुप्रीम कोर्ट में, और आर्टिकल नंबर 226 के थ्रू आप जा सकते हो हाई कोर्ट में, ठीक है। तो thank you for attending the session guys, आपने सेशन को अटेंड किया इसके लिए आपका काफ़ी सारा धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा अगर कुछ सुझाव आप देते हैं जो इसमें मैं ऐड कर सकता हूं तो वो भी आप बताते चलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।